केरल की त्रिशुर सीट से कॉंग्रेस नीता के मुल्डी धरन की भारी हार से पार्टी में विवात पेदा हो गया है मुल्डी धरन की हार के लिए जिला नेतरत्यों को जिम्मेदार ठहराय जा रहा है इसके पोस्टर कॉंग्रेस ऑफिस में भी लगा दिये गए है मंगलवार को नतीजे गोशेत होनी के बाद मुल्डी धरन ने चुनावी राजनिती से सन्यास का एलान कर दिया मंगलवार को आय चुनावी नतीजों में बीजेपी उम्मीदवार सुरेश गोपी ने सीपय उम्मीदवार वियस सुनील कोमार को हरा दिया कॉंग्रेस उम्मीदवार मुल्डी धरन तीसरे नंबर पर रहे संगरना संविधानें केरलत्तिल मौत्तत्तिल करे प्रयासतिल आणु अधु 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 संगरेस कार्यकरताओं की तरफ से लगाय गए पोस्टर में पूर्वसांसट टियंग प्रतापन और तिरशूर के जिलाद्ध्ष पर आरसस के करीबी होने का आरोप लगाय गया है त्रिशोर ले कॉंगर्संटे चरित्रतिल इतरमूर अनिभवं आध्यमा अधिनुम्ला अडिस्थान परमाया कारणंगल एंदु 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 परिशोधिकनु पार्क्टी अधिरिफेंडी नटबड़ी सीगरिकनु अन्येशिकुम् एल्ला वसुदकलुम् तिरित्ती पोगार साधिकन दानंगे तिरित्ती पोगुम् अधा अल्येंगिल पार्टी इलेन यदाकन मारे ल्यारी मुड़ेरु तेले वाने लेकोड़ू। मुल्ली धरन की बहन पदमजा वेणु गोपाल चुनाव से पहले बीजेपी में शामिल हो गई थी। उन्होंने मुल्ली धरन को जिले के कुछ कॉंग्रेस मेताओं के बारे में पहले ही आगा किया था। अगे बारे में अगे लेकोड़ू। कई बार के विधायक और सांसत और पूरू मुख्यमंत्री के करूना करण के बेटे मुल्ली धरन को अंतिम वक्त पड़ सीट छोड़नी पड़ी थी। पिछला चुनाव उन्होंने वड़कारा से जीता था लेकिन इस बार उन्हें त्रिशूर से लड़ना पड़ा। कॉंग्रेस ने मुझूद असांसत टी अन प्रतापन की टिकेट काट कर मुल्ली धरन को त्रिशूर से चुनाव लड़ाया। लेकिन वे बीजेपी उम्मीद्वार सुरेश गोपी से हार गए। प्रकाइब काम त्रिशूर से बाहरा कर दोन्हें प्रतापन को त्रिशूर से बाहरा काट छोपी से बाहरा काम प्रतापन को ते जिस बाहरा मुल्ड़ा है आर गए। झाल झाल